बहुत से बहन और भाइयों का ये प्रश्न होता है कि रिश्ते बहुत आते हैं, संबंध नहीं जुड़ता, विवाह नहीं होता, देखने वाले आते हैं, लड़की के विवाह में रुकावट, लड़के के विवाह में रुकावट, मनपसंद मनचाही शादी में रुकावट, कई प्रकार की विघ्न बाधाएँ आती हैं। कई बार क्या होता है कि कई कुंडलियों में दोष होते हैं, उनको पता ही नहीं होता कि हमारी कुंडली में क्या दोष है, जिसके कारण ऐसी कठिनाइयाँ आती हैं। और वो बेतुके बेहिसाब के उपाय कर करके कर करके हार जाते हैं और फिर उनका मन नहीं करता कोई उपाय, कोई टोटका करने के लिए। कारण कमी खुद में होती है। हम मेहनत करते हैं, पर हमें मेहनत किस दिशा में करनी चाहिए ये हम नहीं देखते। उपाय हमको कौन सा बेस्ट रहेगा ये हम नहीं देखते। अब पेट में दर्द है, हम पेट दर्द की पेन किलर दवाई मेडिसिन लेंगे, लेकिन हम रिपोर्ट करा के ये चेक नहीं करेंगे कि वो दर्द आखिर पेट में हुआ तो हुआ क्यों, पथरी की वजह से या कुछ खाने पीने की वजह से या सोजस की वजह से या पेंडस की वजह से, किस कारण हमारे पेट में दर्द हुआ, वो कारण नहीं जानेंगे। अगर हम रिपोर्ट के अनुसार कारण जानकर उस बीमारी का फिर हम उपाय करें, इलाज करें, उसी की दवाई लें तो जल्दी आराम होगा। उसी प्रकार हमें मुसीबत आती है, परेशानियां आती हैं और हम अगर कुंडली ना दिखवाएं, आंख बंद करके अनेक उपाय टोटके करते रहें तो शायद ही नामुमकिन हमें लाभ मिलेगा। अगर किसी को मिल भी जाता है तो अंधेरे में तीर लगने वाली बात होती है। अगर हम कुंडली दिखवाकर कुंडली में क्या दोष है, मांगलिक दोष है, जन्म नक्षत्र दोष है, गणमूल दोष है, काल सर्प योग है या अन्य कोई दोष है या कोई महादशा अंतर्दशा किसी प्रकार का कोई दोष है, तो उसी के अनुसार अगर हम उपाय करें तो बेस्ट रहेगा। सो उनमें से एक उपाय है किनके लिए, जिनकी कुंडलियां नहीं है, जन्म डेट नहीं है या विवाह में बहुत बाधा आ रही है, ये रतन, इस रतन को आप चांदी में जड़वाकर आप इसको उंगली में धारण कीजिए। इसको आप तर्जनी उंगली में धारण कीजिए। अनामिका में भी कर सकते हैं, लेकिन तर्जनी में बहुत ज़्यादा बेस्ट लाभ देगा। अगर आप इसको अपने नाम से अभिमंत्रित कर, चांदी में जड़वाकर गुरुवार को गुरु की होरा में या गुरु पुष्य नक्षत्र में धारण करें या अन्य शुभ मुहूर्त में पहने तो आपके जीवन में जो कठिनाई आ रही है, विवाह संबंध ना जुड़ना, लगन ना बनना, शादी विवाह की अड़चन, वो बहुत जल्द दूर होगी। इस प्रकार ही आप उत्तम क्वालिटी का रतन लीजिए, अपने वजन के अनुसार पहनिए। अगर आपका वजन 40 किलो से 50 के बीच में है तो सवा चार या साढ़े चार रत्ती का धारण करें। 50 केजी से कुछ ऊपर है तो सवा पाँच या साढ़े पाँच रत्ती का आप धारण करें। इस प्रकार अपने वजन के अनुसार धारण करें। कुल मिला के अपने वजन से ज़्यादा रत्ती का आप धारण कर सकते हैं। कम रत्ती का धारण करने से उत्तम लाभ मिलने में समय लग सकता है या शायद ना भी मिले, अगर मिले तो काफ़ी समय बाद। सो दोस्तों, आप बृहस्पति का रतन पुखराज या पुखराज का उपरतन या पीला जरकन इत्यादि अपनी सामर्थ्य के अनुसार धारण कर सकते हैं। विवाह के संबंधी आपको 101 परसेंट रिजल्ट मिलेगा, लेकिन आपकी कुंडली में कोई बड़ा दोष तो नहीं, ये आप पहले दिखवा लें, चेक कर लें। अन्य जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, बेल पर भी क्लिक कीजिए, वीडियो को शेयर करें, कुछ पूछना है कमेंट करके पूछ सकते हैं, लाइक करें और व्हाट्सएप पर भी आप अपने बारे पूछ सकते हैं और इत्यादि अपने वजन के अनुसार आप जरकन हमारे भवन से मंगवा सकते हैं। धन्यवाद, खुश रहो।